Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा excel में किसी भी डेटा का अगर आपको प्रिंट लेना है और वो भी एक पेज में और सही तरीके से, तो उसे हम कैसे लेते हैं प्रिंट, इसे मैं बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक हमारे पास ये कुछ डेटा है और इसे मुझे एक प्रिंट लेना है ए फोर साइज़ पेपर में। तो बहुत लोगों को ये प्रॉब्लम आती है कि जब भी वो प्रिंट करते हैं, अगर बाय डिफ़ॉल्ट अगर ये प्रिंट होगा, देख सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट अगर आपको प्रिंट करना है तो यहाँ पे देख सकते हैं सीरियल नंबर और आइटम नेम, बस यही आ रहा है और यहाँ पे नाइन पेज यहाँ पे दिख रहा है आपको, ठीक है। और जबकि यहाँ पे हम हेडर देखें तो यहाँ पे सीरियल नंबर है, आइटम नेम, क्वांटिटी और यूनिट, प्राइस, अमाउंट, इतना सारा है। तो ये सभी को हम मुझे प्रिंट लेना है सही तरीके से, जिससे कि सारा डेटा हमारा जो है एक पेज पे, यानी कि सारे कॉलम का हेडिंग्स जो है वो दिखे, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना होगा, या तो फिर आपको पेज का साइज़ छोटा करना होगा, या तो फिर इसे थोड़ा सा आपको क्या करना होगा कि सभी का फ़ॉन्ट साइज़ छोटा करना होगा। लेकिन अभी मैं एक ट्रिक बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप आसानी से बिना डेटा को इधर उधर किए हुए आप आसानी से प्रिंट ले सकते हैं। तो इसमें ही ऑप्शन आएगा, आपको प्रिंट करना है। प्रिंट में आने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा एक ऑप्शन यहाँ पे नो स्केलिंग, ठीक है। तो यहाँ पे आने के बाद आपको दिखेगा यहाँ पे तीन चार ऑप्शन दिखेंगे। एक तो है नो स्केलिंग, यानी कि कोई भी बदलाव नहीं होगा इसमें। यहाँ पे है fit sheet on one page, यानी कि इस पर अगर हम क्लिक करेंगे तो ये क्या करेगा, जितना भी डेटा है सबको एक पेज पे प्रिंट करेगा। तो इसे करके दिखाता हूँ मैं आपको। देख सकते हैं साइज़ तो छोटा हो गया ऑटोमेटिक, लेकिन ये क्या किया है कि जितना भी डेटा है यहाँ पे ए से लेके जेड तक जो भी डेटा है सबको एक पेज पे प्रिंट करेगा ये। भले ही इसका साइज़ बहुत ही छोटा कर दे, लेकिन एक पेज में वो दिखाई देगा, ठीक है। अब चलते हैं दूसरा ऑप्शन, यहाँ पे है fit all columns on one page, इसे करके देखते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे जितना भी कॉलम है एक पेज पे सेट किया, बाकी जितना भी डेटा अगर नीचे होगा तो यहाँ पे नीचे में वो चलता चला जाएगा। तो एग्जैक्टली मुझे ऐसा ही प्रिंट चाहिए, किसी को भी ऐसा ही प्रिंट चाहिए होगा। देख सकते हैं यहाँ पे जिसमें कि सीरियल नंबर, हेडिंग वगैरह सब चीज़ लिखा रहे और इसका डेटा जो है आगे बढ़ता जाए और हमारे यहाँ पे सारा डेटा आसानी से समझ में आएगा, ठीक है। और देख सकते हैं ये सिर्फ दो पेज में निकल रहा है। तो ये सबसे आसान तरीका था हमें पेज में डेटा को सही तरीके से प्रिंट करने के लिए, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन excel के बारे में आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.